Hello friends, welcome back in my YouTube channel. और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि SALARY SHEET में OVERTIME कैसे निकालते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले इस टाइप का डाटा लिखना है। मैंने employee name, basic salary, per day salary यानी कि एक दिन की SALARY, प्रेजेंट डे कि बंदा कितने दिन कंपनी में प्रेजेंट रहा है, प्रेजेंट SALARY, प्रेजेंट SALARY कितनी बनती है उसकी, OVERTIME यानी कि कितने घंटे का उसने OVERTIME लगाया है, ओटी SALARY यानी कि OVERTIME की SALARY और नेट SALARY। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर एम्प्लॉय नेम लिख लिए हैं, बेसिक SALARY दे दी है सबकी, प्रेजेंट डे जितने भी दिन वो आया है, उसके बाद OVERTIME ये भी मैंने यहाँ पहले से ही लिख लिया है। अब मेरे को निकालना है उसकी पर डे की SALARY, present SALARY, OT SALARY और नेट SALARY। ये मेरे को निकालने हैं फॉर्मूले के थ्रू। तो देखिए कैसे निकालते हैं, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले मुझे पर डे की SALARY यानी कि एक दिन की SALARY निकालनी है। उसके लिए मुझे is equal to का साइन प्रेस करना है। उसके बाद बेसिक SALARY को चूज़ करेंगे। कीबोर्ड से आप डिवाइडेड बाय का साइन प्रेस करेंगे, जिसे आप फॉरवर्ड स्लैश भी कहते हैं। उसके बाद थर्टी प्रेस करेंगे और एंटर प्रेस कर देंगे तो उसकी पर डे की SALARY आ जाएगी। ये राम की पर डे की SALARY आई है, मुझे सबके निकालनी है। तो आप यहाँ पर इसके प्लस जो छोटा प्लस का साइन आ जाता है वहाँ पर जाइए और माउस से डबल क्लिक करिए तो ये सबकी आपके पर डे की SALARY आ जाएगी। उसके बाद प्रेजेंट डे ही आपके इतने हैं तो प्रेजेंट SALARY निकालनी है, उसके लिए आपको इक्वल का साइन प्रेस करना है, पर डे SALARY मल्टीप्लाई का साइन लगाना है कीबोर्ड से और प्रेजेंट डे यानी कि जितने दिन वो गया है वो सिलेक्ट करना है, एंटर प्रेस करना है, इसकी प्रेजेंट SALARY आ जाएगी। यहाँ पर जाइए और यहाँ पर जाकर जब ये प्लस का साइन आ जाता है छोटा सा, माउस से डबल क्लिक करिए तो ये सबकी आपकी निकल कर आ जाएगी प्रेजेंट SALARY। OVERTIME यानी कि राम का दस घंटे का OVERTIME है, रवि का आठ घंटे का, मैंने सबका OVERTIME पहले से ही लिख लिया है। ओटी की SALARY यानी कि OVERTIME की SALARY निकालेंगे तो उसके लिए इक्वल का साइन प्रेस करेंगे और OVERTIME मल्टीप्लाई लगाएंगे, पर डे की SALARY ये सिलेक्ट करेंगे हम और डिवाइडेड बाय एट। अब मैंने एट से क्यों डिवाइड किया है, क्योंकि OVERTIME है जो हमारे पूरे दिन की SALARY है, पर डे की SALARY, वो आठ घंटे पर डिपेंड होती है, तो हमारे घंटे भी इसी पर डिपेंड होंगे। एंटर प्रेस करेंगे तो ये मेरा ओटी की SALARY निकल कर आ जाएगी। यहाँ पर जाकर माउस से डबल क्लिक करेंगे तो ये हमारी ओटी यानी कि OVERTIME की SALARY सबकी निकल कर आ गई। अब मुझे नेट SALARY निकालनी है, इक्वल का साइन प्रेस करेंगे, प्रेजेंट SALARY को क्लिक करना है, उसके बाद प्लस का साइन लिखना है, OVERTIME SALARY एंटर प्रेस करना है तो ये इसकी राम की ओवर नेट SALARY आ गई है। उसके बाद यहाँ पर जाकर आपको माउस से डबल क्लिक करना है तो ये सबकी नेट SALARY आ जाएगी। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो और आपको समझ आया हो कि OVERTIME कैसे निकालते हैं OVERTIME की SALARY। और इस वीडियो में इतना ही। कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर देना। और thank you very much video को देखने के लिए। मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें। Thank you.